राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों हिंदू पंचांग के मुताविक एक मास में दो बाद चतुर्थी दिथी आती है अम आवस्या के बाद आने वाले शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को बिनायक चतुर्थी कहा जाता है और कृष्ण पक्षी की चतुर्थी याने की पूर्मा के बाद आने वाली चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है शास्त्रों में इसे बहुत महत्व दिया गया है चतुर्थी तिथी भगवान श्री गणिश को समर्पित है इसलिए चतुर्थी तिथी को गणिश चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है माना जाता है कि इस खास दिन भगवान गणिश ची की पूजा करने से सभी कारे सिद्ध हो जाते हैं और व्यक्ति की सभी मनुकामनाय पूर्ण होते हैं इसलिए इस दिन हर व्यक्ति को पूरे विधी विधान सी भागवान शिरी गणेश की पूजा करने चाहे हैं। दोस्तों हर महा की चतुथी का अपना खास महत्व होता है। पैसाक मास के कृष्णोपक्षी चतुथी को विकट संकष्टी चतुथी के नाम से जाना जाता है। इस पार यह चतुथी 11 अप्रेल दे शनिवार को है। इस दिन भागवान शिरी गणेश के विकट रूप की पूजा की जाएगी। मानिता है कि इस प्रत को करने से विकटी के समस्ति दुखों का नाश हो जाता है। माना ये भी जाता है कि इस प्रत की महिमा से संतान सुख की भी प्राप्ती होती है। इस दिन भागवान शिरी गणेश को दूरबा चड़ाई जाती है। दूर्वा में अम्रत का बास्माना जाता है। भगवाई शिरी गणिश को दूर्वा अद्वित करने से स्वास्त का लाप होता है और सभी पापों का अंत्वी हो जाता है। चतुथी के दिन भगवाई शिरी गणिश की सासा चंद देव का भी पूजन किया जाता है। पिकर सुद कश्टी चतुथी के दिन यानिकी 11 अप्रेल को चंदरु देख का समय है 11 अप्रेल की रात 10 वजे। इस दिन देशी खी के साथ बिजोरे नीवों का हवन किया जाता संतान महिलाव को संतान सुक्की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान शरी गनिष का पूजन करने से घसे सारी नकारा तमकता दूर हो जाती है और परिवार में शुक्षान्ती बनी रहती है। दोस्तों चतुर्थी तिथी भगवान शिरी गणिश को अतिप्रिया है शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान शिरी गणिश को प्रसंद करने के लिए चतुर्थी तिथी पर जो भी पूजा प्रत्या उपाय किये जाते हैं पह भहती जल्दी शुफल प्रदान करने वाली होते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको चतुर्थी तिथी पर भगवाई शिरी गणिश को प्रसंद करने वाला एक बहुती आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं इस उपाय को कहने से भगवाई शिरी गणिश की कृपा से सभी काम निर्वेगन पूरे हो जाते हैं धन सम्मंदी समस्याएं दूर हो जाते हैं और बिगड़े काम बनने लगते हैं इस उपाय को कहने से ना केवल भगवाई शिरी गणिश की कृपा प्राप्त होती है बल्कि साथ में ही धनकी देवी मा लक्ष्मी जी का भी आशिरवाद प्राप्त होता है धन सम्मंदी समस्याइं दूर होती हैं और हर छेत्र में सफलता प्राप्त होती है सभी कारे निर्वेग्न पूरे हो जाते हैं यह उपाई आप गणिश्चतुथी के दिन किसी भी समय कर सकते हैं उपाई करने के लिए इस्तनान करके सच, हरे या पीले रंगे बस्त धारन करें अब आप एक सिक्का लें इसके लिए आप एक रुपए का पांच रुपए का कोई भी सिक्का ले सकते हैं सिक्के को सावन से धुकर अच्छी तरह से साफ कर लें और इस पर गंगा जल का छिड़का करें अब आप एक लोटे में शुद्ध जल लें अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछा कर बैठ जाएं भगवान शिरी गनिश जी के चर्णों में आप इस सिक्के को रखते हैं और जल की लोटे को भी आप मंदिर में रख लें इसके बाद भगवान शिरी गनिश जी के सामने एक शुद्ध खी का दिया जलाएं और एक सुगंधि धूपति जलाएं दिये को आप किसी पात्र में रखें अब आप भगवान श्री गणेश जी को किसी फल मिष्थान का भोग लगाएं फल मिष्थान ना हो तो आप थोड़ी सी शक्कर का भगवान श्री गणेश जी को भोग लगाएं हो सगे तो आज की दिन दूर्बा अवश्य ही भगवान शिरी गणेश को अर्पित करें। इसकी पश्चात आप एक पात्र में लाल रंग का सिंदूर लें। सिंदूर में आप थोड़ा सा शुद्ध चल या गंगा जल मिला लें। अब इस मंत्र का जाप करते हुए आप भगवान शिरी गणेश जी को सिंदूर से तिलख करें। मंत्र इस प्रकार है। सिंदूरम शोभनम, रक्तम सौभांके सुख वर्धनम, शुब्दम कामदम चेव सिंदूरम प्रतिग्रह ताम। हिंदू तर्म में भगवान शिरी गणेश जी को सिंदूर चड़ाने के पेछे कई मानेता है। यह मंगल एवं शांती का प्रतिख होता है। गणेश जी को सिंदूर से तिलख करने से घर में शुक्सम्रति आती है। बुरी नजर से भी बच्चाप के लिए गणेश चतूथी के मौके पर लाल रंका सिंदूर भगवान शिरी गणेश जी को अवश्य ही लगाना चाहे। ऐसा कहने से गणेश जी की कृपा प्राप्त होती है। शिप पुराण के अनुसार हाती का मस्तक गणेश जी को लगाते समय सिंदूर का लेप लगाया गया था। ऐसी में गजानन को सिंदूर अरपन करने से मुसीवतों से बच्चाप होता है। गणेश जी कुछ सिंदूर चढने से बुरी शक्तियों से छुडकाला पाया जा सकता है। इसे नकारात्मक शक्तियों से भी बच्चा होता है। गनेश्ची को सिंदू से तिलक करने के पश्चात अब आप भगवान शिरी गनेश्ची के इस मंत्र का 108 बार चाप करें। मंत्र इस प्रकार है बक्र तुंड महा काय सूर्य कोटी समप्रभा नेविक नम कुरुमे देव सर्वकारी शुख सर्वतां। इसका अर्थ है घुमाबतार सून वाले विशान शरीर काय करोणों सूर्य के समान महान प्रतिभा शाली। मेरे प्रभु हमेशा मेरे सारे कारे विना बिग्न के पूरा करने की कृपा करें। मंत्र का जाब करने के पश्चात आपने भगवान शरी गणिश जी के चर्णों में जो सिक्का रखा है। अब उस सिक्के पर आप सिंदूर से अपने नाम का पहला अक्षर लिखें। ध्यान रखें, इसके लिए आपको वही सिंदूर इस्तमाल करना है जिसे आपने भगवान शरी गणिश जी के तिलग किया है। अपने नाम का पहला अक्षर लिखने के बाद आप इस सिक्के को फिर से भगवान शरी गणिश जी के चर्णों में रखतें। इसके बाद बिगन हर्ता भगवान शरी गणिश जी से अपने सभी बिगनों को दूर करने की प्रातना करें। इस तरहें पूजन करने के पश्चात अब आप उसी सिंदूर से अपने माथे पर भी तिलग करें। ऐसा करने से आपको भगवान शिरी गणिशी की क्रपा प्राप्त होगी इस तरहें पूजन करने के पश्चात आपने मंदिन में जो जल का लोटा भरके रखा है उसके उपर आप एक प्लेट ठकते हैं अब इस प्लेट में आप थोड़े से साबु चावल रखते हैं इसके बाद आपने भगवान जी के चरणों में जो सिक्का रखा था वो सिक्के को उठाएं और अपने माथे से लगाएं इसके बाद आप इस प्लेट के उपर चावलों के उपर इस सिक्के को भी रखते हैं ध्यान रखें, सिक्के पर जो आपने अपने नाम का पहला अक्षन लिखा है, उसे आप उपर की तरफ रखें. अब जलके पात्र के सहित इस सिक्के को आप किसी ऐसे इस्थान पर रखें, जहां चंद्रमा की रोशनी पड़े. ध्यान रखें, वह इस्थान साफ होना चाहें. आप अपनी छट पर, आंगन में, या बालकनी में, या खिड़की पर, कहीं पर भी इस जलके पात्र को रख सकते हैं. रात पर आपको इस पात्र और सिक्के को ऐसे इस्थान पर ही रखना है, जहां इस पर चंद्रमा की चाया पड़ती रहे. दूसरी दिन सुभे, आप इस स सिक्के को उठाएं, अपने माथे से लगाएं. भगवान श्री गणिश्ची का नाम ले और इस सिक्के को आप अपने पर्स में या अपने धन रखने के इस्थान पर रखते हैं. ऐसा कहने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती. इस सिक्के को पर्स में रखने से पर्स हमे सिख्य के नीचे जो चावल रखेते उन्हें आप अपने घर के चावलों में मिला दें और जो जल है उस जल का आप अपने पूरे घर में छिड़काप करें ऐसा करने से घर में से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी ध्यान रखें जलका आपको अशुद्ध जगे पर जैसे कचर रखने का इस्थान या बात्रूम वहाँ पर आपको इस जलका छिड़काप नहीं करना है घर में जलका छिड़काप करने के परशात आप बचे हुई जलको प्रशात के रूप में अपने परिवाद सहित क्रहन करें दोस्तों चतुथी के दिन भगवान शिरी गणिश्ची के प्सास साथ चंदिदेव का पूजन भी किया जाता है माना जाता है इस दिन चंदिदेव के केरनों से हमें भगवान शिरी गणिश्ची का आशिरवाद प्राप्त होता है गणिश्च्चतुथी की रात को इस उपाय को करने से, चंदीदेप के केर्णों से, मिलने वाला भगवान शरी गणिश का आश्रवाद इस सिक्के और जल में समा जाता है। भगवान शिरी गणिश के आशिरवास स्वरूप इस सिक्के को अपने पास रखने से बिगन हर्ता भगवान शिरी गणिश जी के कृपा से हर कारे में सफलता प्राप्त होती है भगवान शिरी गणिश के आशिरवास स्वरूप इस चल को ग्रहर करने से तन्मन स्वस्थ रहते हैं और भगवान शिरी गणिश जी की क्रपा प्राप्त होती है दोस्तों इस उपाय को करते समय आपको इस बात का विशिष ध्यान रखना है कि आपने अपने नाम का पहला अक्षर सिक्के पर लिखा है तो आप इस सिक्के को अपने पास ही रखें या फिर आप अपने घर में भी धन रखने के इस्थान पर इस सिक्के को रख सकते हैं लेकिन ध्यान रखें, अपने नाम का अक्षर लिखा हुआ यह सिक्खा आप किसी और को ना दें. ध्यान रखें, यह सिक्खा आप अपने परिवार में भी किसी सदस्य को ना दें. उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, प्लीज लाइक करें. हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और इस्तिदारों में ज़्यादर से ज़्यादर शेयर करें. जिस से भेभी इसका लाब उठा सकें. हमारी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. थैंक्स फर वाचिंग, राधी राधी.